स्वागत है आपका देश दुनिया की सबसे बड़ी खबरों में। जी हां दोस्तों, आज है 5 अगस्त और आज होने वाला है अयोध्या में जी हां दोस्तों श्री ram mandir निर्माण का शिलान्यास। जी हां दोस्तों, आज का ये दिन एक ऐतिहासिक दिन होगा। जी हां दोस्तों, जिसके सभी साक्षी होंगे। जी हां, क्योंकि आज ही के दिन जी हां दोस्तों अभी कुछ ही घंटों के अंदर आप सभी को जी हां दोस्तों लाइव कवरेज के साथ दिखाया जाएगा किस प्रकार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जी हां दोस्तों शिलान्यास होगा। जी हां, आज होगा निर्माण का पहला ईंट जो है आज रखा जाएगा और देश में चारों तरफ इस बात को लेके हर्षोल्लास देखने को मिला। देश के तमाम बड़े नेता और तमाम आम जनता के द्वारा जो है भरपूर तरीके से दान किया जा रहा है कि श्री ram mandir के निर्माण में सभी लोग साक्षी बने और गवाह बने। जी हां दोस्तों, इस बात को लेके कि सभी लोगों ने एक लाइव टेलीकास्ट के माध्यम से इस पल का आनंद लिया। जी हां दोस्तों, देश के लिए एक बहुत ही बड़े गर्व की बात है आपके लिए, हमारे लिए कि देश में श्री ram mandir का जी हां दोस्तों निर्माण कार्य अब शुरू हो रहा है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे देश दुनिया के तमाम ऐसे सबसे बड़ी खबरें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कोरोना वायरस को लेकर। जी हां दोस्तों, देश में एक तरफ जहां ram mandir बनने का हर्षोल्लास है तो दूसरी तरफ कोरोना वायरस को लेकर भी जो है देश की एक बहुत बड़ी चिंता है। जी हां दोस्तों, सभी ने एक उम्मीद जताई है कि श्री ram mandir निर्माण के कार्य के शुभारंभ होने के बाद शायद इस बीमारी से जी हां दोस्तों सभी को छुटकारा मिल चुके हैं। बात करें ताजा रिपोर्ट के अनुसार तो भारत में अभी तक मामले 18 लाख से ऊपर पहुंच चुके हैं और देश में ये कोरोना वायरस अब बड़े बड़े नेताओं को भी अपनी चपेट में ले रहा है। बात करें बीजेपी के, जी हां दोस्तों बड़े नेता और साथ ही देश के गृह मंत्री अमित शाह भी कोरोना के पॉजिटिव पाए जा चुके हैं, जिनका इलाज चल रहा है, अभी अस्पताल में वो भर्ती हैं। बात करें जनता के हिसाब से जी हां दोस्तों, तो अभी तक चालीस हजार से ज्यादा लोग इस भयंकर बीमारी की चपेट में आने से अपनी जान गंवा चुके हैं। अमेरिका ने एक रिपोर्ट जारी करते हुए अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भारत में कोरोना वायरस को लेकर हालात दिन प्रतिदिन बद से बदतर होते जा रहे हैं। बात करें ताजा रिपोर्ट के अनुसार पिछले 24 घंटों में भारत में तिरपन हजार से ज्यादा मामले रजिस्टर्ड हुए हैं, जो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। जी हां दोस्तों, भारत के बाद अगर कहीं सबसे ज्यादा जो रिकॉर्ड हुआ तो 47,000 यानी सैंतालीस हजार के साथ अमेरिका दूसरे स्थान पर बना हुआ है। लेकिन भारत जी हां दोस्तों इस भयंकर मामले के मामले में पहले स्थान पर आ चुका है, जो अपने आप में एक चिंता का विषय है। केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो, तमाम लोग जी हां दोस्तों कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए पूरी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार इसके ऊपर पूरी तरह से विफल होती नजर आ रही है। चाहे लॉकडाउन को लेकर लगाया गया हो फैसला हो या फिर लॉकडाउन के अंतर्गत दी गई सख्ती का, जी हां दोस्तों तमाम चीजों को बात ये साबित होती है कि अगर कोरोना वायरस भारत में 18 लाख के पार पहुंच चुका है और अब पचपन हजार से ज्यादा मामले अगर प्रतिदिन निकलकर सामने आ रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं सरकार की विफलता का संदेश है। जी हां दोस्तों, सरकार इस बात को छुपाने में लगातार जाहिर है कि वो आंकड़ों को तो नहीं दिखा रही, लेकिन ये बताने में जरूर अपनी पीठ थपथपाते हुए नजर आती है कि भारत में कोरोना से मरने वालों की संख्या पूरी दुनिया के मुकाबले बहुत कम है। लेकिन ये मामले नहीं बता रही कि पूरी दुनिया में इस समय भारत नंबर एक के स्थान पर आ चुका है सबसे ज्यादा कोरोना के मामले निकलने में प्रतिदिन जी हाँ दोस्तों, चौवन से पचपन हजार मामले प्रतिदिन निकल के आ रहे हैं। ये आंकड़े जो है पिछले सात दिनों के हैं, क्योंकि देश में जिस तेजी से भारत में ये कोरोना वायरस फैल रहा है वो सबसे ज्यादा डब्ल्यू एच ओ की चिंता का विषय बना है, क्योंकि भारत जैसे देश में जहां पर इतनी फैसिलिटी यानी सुख सुविधाएं नहीं है कोरोना वायरस को लेके। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे इतने हॉस्पिटल्स नहीं है, वेंटिलेटर की संख्या बहुत ही कम है, किट भी बहुत कम है, उसके बावजूद भारत में ये आंकड़े एक चिंता का विषय बना हुआ है। देश में लगातार केंद्र सरकार इसके ऊपर एक गाइडलाइंस जारी करते हुए नजर आती है, लेकिन खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस गाइडलाइंस का पालन करते हुए नहीं दिखे। सोशल मीडिया के माध्यम से कई जगहों पर यह रिपोर्ट आई है कि गाइडलाइंस के अंतर्गत कहा गया है कि जो भी सीनियर सिटीजन है वो किसी भी धार्मिक स्थान या फिर क्राउड वाले जगह पर ना जाए, क्योंकि सबसे ज्यादा खतरा जो है कोरोना वायरस को लेकर इन लोगों से होता है, क्योंकि इन पे जो है बीमारी का असर सबसे ज्यादा होता है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इनकी वो एज जो है 69 वर्ष के हो चुके हैं, वो खुद Ram mandir निर्माण के कार्य से अपने आप को रोक नहीं पाए और खुद इस भय, जी हाँ दोस्तों, इस भयंकर बीमारी के समय में अयोध्या गए हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, जो अपने आप में इस गाइडलाइंस का कहीं ना कहीं उल्लंघन करता हुआ पाया जा रहा है। चलते हैं अपने अगली खबर की तरफ। जी हाँ दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही सुशांत सिंह राजपूत को लेकर, उनके केस को लेकर नीतीश राणे ने बहुत ही बड़ा बयान दिया। जी हाँ दोस्तों, सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में प्राथमिकता दर्ज करने के दिए जाने के बाद नारायण राणे ने बड़ा सवाल उठाया। राणे ने दिवंगत अभिनेता के पूर्व मैनेजर दिशा सालियाना की आत्महत्या के मुद्दे पर भी एक बड़ा बयान जारी करते हुए कहा कि महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी के नेता नारायण राणे सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में पुलिस की ओर से प्राथमिकता दर्ज करने के 50 दिन से अधिक की देरी किए जाने पर मंगलवार को सवाल उठाया। साथ ही उन्होंने कहा कि दिवंगत अभिनेता की पूर्व मैनेजर दिशा सालियाना की आत्महत्या के मुद्दे पर बड़ा बयान दिया। उन्होंने कहा कि बाकायदा बीजेपी दफ्तर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और उन्होंने दावा किया कि दिशा सालियाना ने आत्महत्या नहीं की बल्कि उसकी हत्या हुई है। उनके अनुसार बताया जा रहा है कि 8 तारीख को हुई पार्टी में दिशा के साथ बलात्कार हुआ, फिर उसकी हत्या कर दी गई। उन्होंने कहा कि उन्हें यह जानकारी दी पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चली है। रिपोर्ट में यह उल्लेख है कि दिशा के प्राइवेट पार्ट में चोट के निशान थे। दिशा ने 8 तारीख की आत्महत्या की और 11 तारीख को उसका पोस्टमार्टम किया गया। सच्चाई जल्द सबके सामने आ जाएगी। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही पाकिस्तान को लेकर। जी हाँ दोस्तों, पाकिस्तान ने एक मैप का जो है एक जारी किया जिसमें उन्होंने कश्मीर के काफी हिस्सों को जो है अपना बताया। भारत का पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान हर वक्त कुछ ना कुछ ऐसी हरकतें करता रहता है जिससे दोनों देशों के बीच तनाव पैदा हो सके। अब पाकिस्तान ने एक नया नक्शा पास किया जिसमें भारत के कुछ इलाकों को अपने देश में दिखाया। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने मंगलवार को एक बैठक के दौरान देश का नया नक्शा जारी किया और इसमें लद्दाख, जम्मू कश्मीर के सियाचिन समेत गुजरात के जूनागढ़ तक पर दावा ठोका गया है। पाकिस्तान द्वारा राजनीतिक मानचित्र जारी करने के निर्देश पर मंत्रालय ने कहा कि इनसे हास्यास्पद दावों ने न तो कानूनी वैधता है और न ही अंतर्राष्ट्रीय विश्वसनीयता। जी हाँ दोस्तों, देश में इस समय एक हालात हो चुके हैं कि चीन हो, नेपाल हो, पाकिस्तान हो, सभी लोग भारत के कुछ हिस्सों पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं और केंद्र सरकार कहती है कि अभी तक यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कहे गए भाषण के अनुसार कि देश के एक इंच जमीन भी किसी के हिस्से में नहीं है। अगर ये बात सच है तो फिर चाइना कैसे भारत के अट्ठारह किलोमीटर अंतर तक घुस आया है, क्योंकि सैटेलाइट तस्वीरों में ये साफ देखा जा सकता है। साथ ही अगली अपडेट आती है कि नेपाल भी एक नक्शा जारी करता है जिसमें काफी भारत के हिस्से वो अपने हिस्से में दिखाता है और आज पाकिस्तान ने भी यही हिमाकत कर दी और अभी तक सरकार ने इसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लिया। जी हाँ दोस्तों, ये अपने आप में एक चिंता का विषय बना हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय रिश्ते दिन प्रतिदिन देश के साथ खराब होते नजर आ रहे हैं। भूटान ने भारत की तरफ से आने वाले पानी को रोका, नेपाल ने अपने आप को जी हाँ दोस्तों भारत से अलग बताते हुए अपने हिस्से की जमीन को दिखाया, जो भारत के हिस्से की जमीन है उसे अपने नक्शे में दिखाया। पाकिस्तान ने भी वही किया। यहाँ तक चीन तो भारत के खिलाफ लगातार लड़ा ही रहा और सियाचिन जी हाँ दोस्तों कई इलाकों को जो है चीन अपना बताता हुआ नजर आया। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही रेल मंत्रालय को लेकर। जी हां दोस्तों, देश में 12 अगस्त तक सभी लोकल ट्रेनें, पैसेंजर ट्रेनें और मेल एक्सप्रेस ट्रेनें को रद्द किया गया था। 12 अगस्त के बाद इन ट्रेनों को खोले जाने के जो है आशंका जताई जा रही है और किन किन राज्यों में जी हां दोस्तों लॉकडाउन को पूरी तरह से खोला जाएगा और पूरी तरह से ट्रेन सेवाएं चालू होंगी। इन तमाम जानकारी के लिए आप हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आपके रूट पर ट्रेन चल रही है नहीं चल रही, इसकी जानकारी के लिए आप हमें अपने नाम के साथ आपको किस रूट के बारे में जानकारी चाहिए या किस ट्रेन के बारे में जानकारी चाहिए, हम आपको पूरी लिस्ट के साथ जी हाँ दोस्तों सेंड कर देंगे ताकि आप उसमें देख सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों अपनी अगली खबर की तरफ। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है नेपोटिज्म को लेकर इस बार करीना कपूर ने दिया बयान। इन दिनों बॉलीवुड में नेपोटिज्म के मुद्दे पर काफी बहस हुई। दरअसल सुशांत सिंह राजपूत के फैंस का कहना है कि नेपोटिज्म की वजह से बॉलीवुड में उनके साथ भेदभाव किया गया और उनके जाने की वजह भी इसी से जुड़ी है। इस घटना के बाद सोशल मीडिया पर उन सभी सितारों के लोगों ने जमकर ट्रोल हुआ जो नेपोटिज्म को बढ़ावा देने के मामले में सबसे आगे। इसी मामले में अब करीना कपूर ने अपना हालिया में इंटरव्यू दिया जिसमें वो कहती हैं कि इंडस्ट्री में करीब 21 साल हो गए बॉलीवुड को उन्होंने आशोका, चमेली, ओमकारा, कभी खुशी कभी गम और जब we met जैसी तमाम फिल्में की। कहा नेपोटिज्म के बल पर नहीं किया काम। बरखा दत्त को किए अपने इंटरव्यू में करीना कपूर ने नेपोटिज्म के डिबेट को और इनसाइट को लेकर बातें की। उन्होंने कहा कि 21 साल का काम केवल नेपोटिज्म के बल पर नहीं किया जाता। ऐसे स्टार किड्स की लंबी लिस्ट। जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा कि नेपोटिज्म के बल पर यह संभव नहीं है। उन्होंने यह भी कहा कि उनके पास ऐसे स्टार किड्स की लंबी लिस्ट है जिसका ऐसा संभव ना हो सका। जी हाँ दोस्तों, करीना कपूर के अनुसार तो ये बात सत्य होती है कि नेपोटिज्म के अलावा उन्होंने अपने बलबूते पे जो है सारी कुछ जो भी हासिल किया है, उपलब्धियां हासिल की है, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि बिना नेपोटिज्म के उन्हें पहला ब्रेक कहां से मिला। जी हाँ दोस्तों, उनकी कितनी सारी फिल्में फ्लॉप हुई, वो गिनती से गिनाती ओमकारा, जब we met, कभी खुशी कभी गम, लेकिन कितनी सारी फिल्में उन्होंने फ्लॉप दी और वो तभी भी बॉलीवुड में है क्योंकि नेपोटिज्म कहीं ना कहीं उन्हें सहारा देता है। लेकिन जो बाहर से आए हुए कलाकार हैं जिनके एक या दो फिल्में फ्लॉप हो जाती है तो उन्हें पूरी तरह से बॉलीवुड से बाहर का रास्ता दिखाया जाता है। इन तमाम चीजों से यह साबित होता है कि नेपोटिज्म का बॉलीवुड में लगातार बोलबाला है और उनके दम पे ही स्टार बने हुए। अगर देखा जाए तो खान, कपूर और ये दो तीन परिवार है जो पूरी तरह से बॉलीवुड को चलाते हैं, जिसका शिकार आम लोग होते हैं जो बाहर से आते हैं, सुशांत सिंह राजपूत जैसे लोग जो नेपोटिज्म का शिकार होते हैं।
तो दोस्तों चलते हैं अपनी अगली खबर की तरफ। जी हां दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर है बिजली विभाग से लेके, क्योंकि बिजली के बिलों के दाम लगातार बढ़ते जा रहे हैं। जी हां दोस्तों, सरकारी कंपनियां हो चाहे प्राइवेट कंपनियां, बिजली के बिलों के दाम लगातार बढ़ाकर भेजती जा रही, जनता इससे परेशान है। काफी लोगों ने बिजली के बिल नहीं भरे हैं और अब जो है बिजली कंपनियों की तरफ से नोटिस जारी शुरू हो चुके हैं। यानी कि अगर आप बिजली के बिल नहीं भरते तो अब आपके बिजली का बिल जो है काट दिया जाएगा, यानी बिजली का जो आपका मीटर है उसे काट दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, देश में एक मुहिम छिड़ी हुई है कि बिना रीडिंग के लिए बिजली कंपनियां किस प्रकार बिजली का बिल लगातार जनता को भेज रही है। जी हाँ दोस्तों, इसको लेकर देश के कई हिस्सों में जो है आक्रोश देखने को जा रहा है। सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे भी काफी विरोध हुआ, लेकिन अभी तक सरकार इसके ऊपर पूरी तरह से चुप्पी साधी हुई है। केंद्र सरकार लगातार इन तमाम बड़ी कंपनियों को फायदा पहुंचा रही है और किसी भी प्रकार से रोक नहीं लगा रही है। चाहे पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते हो, चाहे खाद्य के तेल के दाम बढ़ते हो, चाहे सब्जियों के दाम बढ़ते हो, चाहे बिजली के बिलों के दाम बढ़ते हो, सरकार इसके ऊपर पूरी तरह से चुप्पी साधी हुई है और किसी भी प्रकार का रोकथाम नहीं लगा रही है। और इसका सारा बोझ आम जनता के ऊपर पड़ रहा है, जबकि देश में बेरोजगारी इस समय अपनी चरम सीमा पर है। ताजा रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में भारत में नंबर एक पर पोजीशन पर बना हुआ है, चाहे कोरोना के मामले को लेकर हो, चाहे बेरोजगारी को लेकर हो। इस लॉकडाउन के अंतर्गत भारत में 10 करोड़ लोग बेरोजगार हो चुके हैं, जिनकी रोजगार जी हां दोस्तों पूरी तरह से छीन चुकी है। ऐसे में जहां पर केंद्र सरकार को यह चाहिए कि कोई ना कोई रोजगार का साधन हो, तो वहां केंद्र सरकार सरकारी कंपनियों को ही बेचने पर तुली हुई है। चाहे जी हां दोस्तों एमटीएनएल हो, बीएसएनएल हो, चाहे एयरपोर्ट्स हो, चाहे रेलवे हो, इन तमाम चीजों को सरकारी कंपनियों को जो है सरकार ने पूरी तरह से प्राइवेटाइजेशन करने का निर्णय ले चुके हैं और कई कंपनियां तो बेची भी जा चुकी हैं। आने वाले समय में जी हां दोस्तों, सरकारी नाम से सिर्फ और सिर्फ मंत्रालय रह जाएगा, क्योंकि काम करने वाली सभी चीजें जो सरकारी नौकरी का जो सपने देखते हैं उनके लिए सारी सुविधाएं खत्म कर दी जा चुकी होंगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज का दिन आप हम सभी के लिए एक ऐतिहासिक दिन है। जय श्री राम।